हेलो एंड वेलकम मैं हूं हरिस चौधरी और आप देख रहे हैं हरिस प्रोजेक्स यूट्यूब चैनल यहाँ पर मैंने ये एक कार बनाया हुआ है जिसको अपने वाइफ ही के द्वारा कंट्रूर कर सकते हैं फोन से और इस प्रोजेक्स में मैंने इंजन का यूज नहीं किया है क्योंकि मैंने इसको सिर्फ डेमो को लिए ही बनाया हुआ है और इसका जो engine जो होगा उसको हम अपने phone से on off कर सकते हैं और हम चाहें तो दूर से भी on off कर सकते हैं और चाहें तो पास से भी on off कर सकते हैं इस प्रोजेक्ट को मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि आजकर bikes and cars बहुत जादा चोरिया हो रही है तो इसी प्रोल्म को देखते हैं, मैंने इस प्रोजेक्ट को बनाया हुए है कि जो engine का जो access होगा, वो सिर्फ कार के ओनर के पास होगा, जिससे के जो री नहीं होगा, यह जो प्रोजेक्ट रहे हैं, में बहुत यह साइंस प्रोजेक्ट हैं, मैंने अपना ID इस वीडियो के description में दे रखा है So let's start the video वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इस website के बारे में बताना चाहता हूँ जहां से मैंने अपने PCB को order किया है आप यहाँ पर देख सकते हैं इस website का नाम है JLCPCB इस website से आप सिर्फ दो डौर में 5 PCBs order कर सकते हैं एनी कलर आपको अपना PCB design करना है और इसको गरपर फैल में save करके उस फैल को यहाँ पर upload करना है और upload हो जाने के बाद आपको यहाँ पर अपने हिसाब से इसको set करना है जैसी की color, thickness, mm layer, materials इन सबी को set करके आपको add to card कर लेना है और आप इसको अपने card में जाकर easily order कर सकते हैं और जो PCB quality है बहुत ही अच्छा है आप यहाँ पर दे सकते हैं बिल्कुल strong है new users को यहाँ पर 27 dollar का coupon भी मिलेगा इस website का link अपने इस video के discussion में दे रखा है जहां से आप भी PCBs order कर सकते हैं इस project को बनाने के लिए हमें जो भी समान चाहिए उसके हाँ पर मैं दिखाता हूँ तो सबसे पहले मैं चाहिए note mcu ESP8266 एक Arduino UNO Brutth module HC05 एक motor driver एक 5 volt relay DC gear motors और उसके wheels और इसका base बनाने के लिए हमें चाहिए sunboard seat अगर आपके पास sunboard seat नहीं है तो आप cardboard का भी उच कर सकते हैं और वैसे दोस्त मुझे कई लोग comment करते हैं कि आप video में ठीक से connection नहीं दिखाते तो मैं इसलिए नहीं दिखाता क्योंकि जो video का length होगा बहुँ जाता बढ़ जाएगा क्योंकि आप diagram को देखकर क्लियर्ली समझ सकते हैं की कौन सवाइव किसमे connect है जिससे कि आप इसलिए परोजेट्स को बना सकते हैं और में अपने वीडियो में भी text कर जाता हूँ कि कौन सवाइव किसमें हमें connect करना है जिसको देखकर आप समझ सकते हैं सो यह सका टाइग्राम आप आपर एसक्ते हैं सु इस डायग्राम को आप डॉनवर्ड कर सकते हैं मैंने इस इस का वीडियो के डिस्क्रीक्रेशन में दे तो चलिए जल्दे से हम इस प्रोजेट को बनाकर रेडी करते हैं और देखते हैं लास्ट इमें इसका वर्किंग यहां पर आप देख सकते हैं मैंने सभी कनेक्शन कंप्लिट कर लिया है और यहां पर यह जो रिले वारा जो सर्कृट है उसको इसमें मैं स्विच बटन के तरह यूज़ करने वाला हूँ सो चली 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 से हम इस सर्कृट को इस कार के बेस में अटेच करते हैं सो हमारा प्रोजेक्ट यहां पर बन कर बिल्कुर रेडी हो चुका है आप यहां पर देख सकते हैं सो इस कार को अब कंट्रोल करने के लिए हमें इस एप्लिकेशन का जोरत पड़ेगा सो यह जो एप्लिकेशन है इसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्केशन में दे रखा है जिसको डाउनलोड कर सकते हैं आप और इसलिए इस पॉजट को कंट्रोल भी कर सकते हैं सो आप यह पर देख सकते हैं हम इसके इंजन को इस फोन से अन आफ कर सकते हैं जैसे की यहां पर मैं कर रहा हूं और इस कार को फर्वार्ड बैक्वार्ड राइट एंड लेफ्ट कनेक लिए हमें दिश्रे अप्लिकेशन को जोरत पड़ेगा जो की वाइप में से कनेक्टिड होता है तो यहां पर जो हमारा प्रोजेक्ट है यह बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है और अगर आपको एकसे वीडियो देखना पसंद है तो आप हमारे इस शेडियो ट्रेल को सब्सक्राइब करें अब और अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्ट आप मुझे बुला कर देखने हैं